एज रिलैक्सेशन को लेकर के जिस तरह से एस्पिरेंट्स लगातार हंगामा करते हैं, एहतजाज करते हैं कि जब भी कोई मौका उन्हें मिलता है कि वो कोई सरकारी मुलाजमत हासिल करें या फिर सरकार की जानिब से कोई ऐसा प्रोसेस सामने आता है जब उन्हें ये मौका मिलता है, लेकिन प्रॉब्लम ये आती है कि एज लिमिट जो कि जम्मू कश्मीर की बात करें तो बत्तीस रखी गई है, उस हवाले से अभी तक देखा गया है कि बहुत से एहतजाज हुए हैं, प्रोटेस्ट हुए हैं, लेकिन उनकी अभी तक नहीं सुनी गई। लेकिन ऐसे में एक अच्छी खबर है उन तमाम लोगों के लिए, उन बच्चों के लिए जिनकी उम्र ज़्यादा हो गई है लेकिन अभी तक उन्हें इस मामले का हल नहीं मिला है, जिसके लिए वो काफ़ी वक्त से इंतज़ार कर रहे हैं। एज लिमिट अगर हम देखें तो बाकी कई रियासतों के अंदर 40 से ज़्यादा की भी रखी गई है, 40 तक रखी गई है, लेकिन जम्मू कश्मीर में सिर्फ 32 साल है। और ऐसे में देखें जिन बच्चों की पैदाइश उन्नीस सौ अट्ठानवे है, उन्नीस सौ चौरानवे है या उन्नीस सौ बानवे है, उनने पढ़ाई की है, आज की डेट में अगर फॉर्म निकलते हैं तो उनका मसला कहीं ना कहीं एज में वो फंस जाते हैं और इस वजह से वो आगे नहीं निकल पाते हैं। लेकिन ऐसे में अगर हम देखें तो पिछले कई वक्त में जम्मू कश्मीर में कुछ इस तरह के हालात भी बने हैं जब ये तमाम चीज़ों पे जो है वो एक यूं समझिएगा कि रोक सी लग गई हो। आप दफ़ा 370 की बात करें जब आर्टिकल टूटा, या फिर आप देखिएगा कि यहाँ पर कोविड का टाइम चला, उस समय सारी चीज़ें बंद रही। उससे पहले भी साल 2009 में, 2008 में, या फिर देखें 2006 में जब जम्मू कश्मीर के अंदर 2010 में कुछ हालात ख़राब रहे थे, यहाँ पे महीनों बंद रहता था, हड़तालें रहती थी, बच्चे जो है वो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम नहीं दे पाते थे, तैयारियाँ मुकम्मल नहीं होती थी और इस वजह से कहीं ना कहीं जो दुश्वारियाँ हुई थी तब वो आज सामने आ रही हैं। लेकिन ऐसे में जो पीडीपी के लीडर और former education minister Naeem Akhtar ने कहा है कि एज रिलैक्सेशन जो है वो बच्चों को मिलनी चाहिए। और ने जेकेपीएससी माफ़ कीजिएगा, जो जम्मू कश्मीर पब्लिक सर्विस कमीशन है उसको भी क्रिटिसाइज़ किया है। उन्हें कहा है कि अगर आप उत्तर प्रदेश, हरियाणा या फिर उड़ीसा की अगर हम बात करें तो उड़ीसा के अंदर अठतीस साल दी गई है, वहीं यूपी के अंदर जो है वो चालीस साल है, हरियाणा के अंदर बयालीस साल है और हिमाचल प्रदेश के अंदर पैंतीस साल है। लेकिन जम्मू कश्मीर की बात करें तो यहां जब फॉर्म निकलते हैं या कोई रिक्रूटमेंट होती है तो बत्तीस साल रखी गई है। और ऐसे में जिन बच्चों ने अभी पीएचडी करी है या फिर पोस्ट ग्रेजुएट है, उनने बीएड किया हुआ है, वेल क्वालिफाइड है, लेकिन एज का मामला सामने आता है और वो बच्चे फिर आगे कुछ नहीं कर पाते हैं। लेकिन ऐसे में उन्होंने कहा है कि अब जम्मू कश्मीर में नई हुकूमत बनी है और ऐसे में वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला, उन्होंने हलफ लिया, उसके बाद उन्होंने पहला दौरा मुलवाड़वन का किया था, उसके बाद वो जम्मू आए थे, यहाँ पर भी एस्पिरेंट्स का एक डेलीगेशन उनके साथ मिला, इस हवाले से उनके साथ बातचीत की गई थी और उन्होंने भी यकीन दहानी की है कि जम्मू कश्मीर में जिस तरह से बच्चों के साथ नाइंसाफ़ी हुई है, हम उम्मीद करते हैं और कोशिश करेंगे कि इस एज रिलैक्सेशन को जो है वो बढ़ाया जाएगा। बत्तीस साल के बजाय हम कोशिश करेंगे इसको पैंतीस साल, अड़तीस साल तक ले जाने की, ताकि जो बच्चे रह गए हैं वो भी अपना फॉर्म भरें और अपनी आ, किस्मत जो है ज़रूर आजमाएं। उनकी मेहनत जो उन्होंने सालों साल की है वो ज़ाया ना हो। और ऐसे में अगर हम देखें तो बहुत सा जवान जो है, बहुत से बच्चे जो हैं जिनकी समय उम्र निकल चुकी है, लेकिन वो अपना फॉर्म दाखिल नहीं करवा पा रहे हैं, क्योंकि उम्र का तकाजा है यहाँ पर बत्तीस ही साल जो है वो रखा गया है। और साथ ही साथ Naeem Akhter ने यहाँ पर जनरल कैटेगरी वालों की भी बात की है, उनने भी उसमें जो रिजर्वेशन का रूल है उसको बताया है। लेकिन कहीं न कहीं ये बात जो है ज़रूर एक बार फिर से उठी है कि एज रिलैक्सेशन बच्चों को मिलनी चाहिए ताकि वो अपने मुस्तकबिल का सही फैसला कर सके। अब आने वाले दिनों में हुकूमत किस तरह से काम करेगी, क्या इन बच्चों को फ़ायदा मिलेगा या नहीं मिलेगा, आपकी क्या कुछ राय है, मिलना चाहिए और कब तक मिलना चाहिए? जम्मू कश्मीर में जब पोस्ट निकलती हैं, फॉर्म निकलते हैं, क्या-क्या मुश्किलातें आती हैं, आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। और बहुत जल्द फिर हम एक और रिपोर्ट लेकर के आपके पास हाजिर होंगे। तब तक के लिए देखते रहिए News Insider 24/7।